जूलरी जोलरी जतनी आउट्वित पैने मैं आपके साथ अच्छे वाली हो चाह। टो क्यों प्रेसा बीडिएयो तो प्लीज चैनल कोला लाइक शेयर जोलरी चैनल को लाइक शीर करने वाली हूँ देड़ियो जोलों को हैसे बिल बत खुरुफ बिल्कुल भी मत भूलिए चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो करने वाली हूं एरिंग्स वह बहुत ही ज्यादा प्रिटी थे मुझे बहुत सुंदर लगे थे और इस तरीके के हैं और काफी अपोर्डेबल प्राइस में थे काफी अच्छा लगा ये लूप एक्चली मैंने पहली बार ऐसा कुछ वेर किया था जो यूनों लॉंग होते हैं एरिंग्स और ये इस तरीके के एरिंग्स हैं और में कलर्स भी अवेलिबल थे काफी सारे और ये पहन के बहुत ही ज्यादा प्रेटी लगते आप देख सकते ह कितने सुन्दर लग रहे हैं और इनका जो प्राइस था अंडर 200 था तो मेरी ब्लैक सारी थी तो उनके साथ मैंने ये इस तरीके के एरिंग्स लिये थे आप देख सकते हो इनकी शाइन वगेरा और बिल्कुल भी हैवी नहीं है अगर आप सोच रहे हैं इतने लंबे हैं तो यह बहुत ज्यादा वेट होगा इनमे ऐसा कुछ भी नहीं है काफी ज्यादा लाइट वेट थे और आप देख सकते हो सारी अगर आप गाउन वगएर करते हो उन पर कितने सुन्दर लग सकते हैं अगर आप इनने लेना चाहते हैं और इनमें भी देखे कितनी अच्छी शा आप मेरी राखी जो मेकप लुक है वो देख सकते हो मैं उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंग आप वो वीडियो जरूर देखेगा आपको पता चलेगा कि यह सारी के साथ कितने प्रिटी लगते हैं तो फॉर्सली जो मैं आपके साथ शेयर कर रहे हूं यह वाले एरिंग्स हैं अगर आप लेना जाते हैं तो इन्हें डेफिनेटली पर्चेस कर सकते हैं बिल्कुल भी डामेज वगएरा कुछ भी नहीं ऐसा कुछ मुझे रिसीव हुआ बहुत अच्छी क्वालिटी रिसीव हुई है और यह मेरे फर्स पर्चेजिंग थी निकला हुआ था मतलब निकल के इसी के अंदर ही था तो मैंने उसको फिर चिपकाया तो यह इसके साथ हुआ था रिंग है और यह काफी प्रिटी है आप देख सकते हो मल्टी कलर की रिंग अगर आप कुछ ऐसी रिंग लेना चाहते हैं जो हर आउटफिट के साथ जाए तो और और जूल्री होते हैं आप साड़ी पेर अप करो या फिर यूनोर गाउन लहेंगा कुछ भी पहन सकते हो सबके साथ बहुत सुन्दर लगती आप देख सकते हो किती ब्यूटिफुल और इसमें यह गूंगरू की जो आवाज है यह बहुत प्रिटी लगते बहुत जाद आप अपनी फिंगर के अगोर्डिंग इसको छोटा बड़ा कर सकते हो और किसी भी फिंगर में यह सेट हो जाती है आप देख सकते हैं और मुझे बहुत जादा सुन्दर लग रही थी अगर आप लेना चाहते हैं ऐसा कुछ रिंग जो हर ड्रेस के साथ मैच करें तो आप जरूर ले सकते हैं इसका जो भी एक्जेक्ट प्राइज होगा जो भी जहां से भी मैंने इसको परचेस किया है उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगे आप बहां से परचेस कर सकते हैं बट येस मेरी तरफ से आप फुली यूरो सैटिस्फाई होके इसको ले स जो आपके साथ शेयर करने वाली हूं वह बैंगल्स थी दो ऑक्सिडाइज कड़े थे इस तरीके के हैं सब्सक्राइज करते हैं आप सब्सक्राइज गर्ट पहस्ति तरीके यह सिए हैं अचेियर मिर्यर है यह शाइन आप देख रहे हैं यह रियल मिरर नहीं नहीं है यह रियल मीरर है बट ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ चुबना होगा बहुत अच्छे से और यहां से ओपनेबल है तो अगर आपका हैंड पतला है है किसी भी तरीके का है तो आप यह बहुत सुंदर लगने वाले हैं और आप देख सकतो किते ब्यूटिफुल एंड के साथ अगर आप इस तरीके का कुछ लेना चाहते हैं तो आप जरूर ले सकते हैं तो यह मेरा बैंगल्स का सेट था जो मैंने और किया था और मुझे काफी अच्छे रिसीव हुए था इसमें कुछ भी डैमेज नहीं था और जैसे आपको शो हो रहे हैं और यह और यह उक्सिडा अगर आपने मेरी बोग वीडियो देखी है तो यह इस तरीके की ब्लैक साडी है ुसमें पूरे साडी में सीक्वेंस वर्क हो रखा था इसका जो फरस्त लुक है मैं आपको शो कर देते हूं अगर आपने पूरी वीडियो नहीं देखी है तो प्लीस मेरे चैनल पर ज़रू यहाँ आपको पल्ले की तरफ इसमें सिख्वेंस वर्क है यह तो और उसमें में से कलर में ले था तो यहां से आपको पल्ले की तरफ है यहां पे थोड़ी सी पाइपिन लगी हुई एक ब्लैक में में जो गोल्डन सीक्वेंस वो इस तरीके से स्टिच किये हुआ है काफी अच्छी स्टिचिंग है कुछ भी नहीं निकला हुआ था आप पूरी साड़ी देख सकते हो पूरी साड़ी एक्चली इसी ही तरह की है बिल्कुल भी कहीं भी खाली नहीं है सब जगा यही वर्क हो रखा अब देख सकते हो जो अंदर की तरफ ड्रेपिंग का पार्ट होता है वहां पर यह ब्लैंक है और बाकी सारा जो है वह इस तरीके का वर्क इसमें हो रहा है मुझे काफी सुन्दर लेगी थी और मुझे ब्लैक कलर इसले लेना था क्योंकि मेरे पास एक ब्लाव साब ब्लैक इसमें काफी सारे कलर्स भी थे अगर आप यह कलर नहीं लेना चाहते तो आप कोई और कलर भी ले सकते हो बट इस साड़ी का एक ड्रॉबैक यह है कि अगर आपकी हाइड बहुत जादा है आप थोड़े से हैल्दी हैं तो मेभी आपको छोटी पर सकती है बट मुझे इसका बलाउज नहीं स्टिच कराना था इसका इस तरीक चाहिए आप देख सकते हो ब्लाउज की वालिटी वी बहुत अच्छी और का आप है हम इसमें किसी भी तरह का बलाउज जो है वो स्टिच करा सकते है यह देखे यहां से लेकर यहां तक है बट बलाउज में कोई भी वर्क नहीं है, blouse इस तरीके का plane है, तो blouse में कोई भी work नहीं है, तो मैंने क्या किया, ये थोड़ी छोटी थी तो थोड़ा इसको इसको इakersची सी draping ज़गर आये, प्लीट सच्छे से बने, तो मैंने क्या किया, इसमें थोड़ा सा मेरे पास black प्लोथ रखा हुआ था तो मैंने यह अंदर की साइड जो है इसमें स्टिच करा लिया था ताकि यह थोड़ी सी लंबी हो जाए अगर आप इस तरीके से कुछ कर सकते हैं तो आप इस साड़ी को ले सकते हो अगर आपको प्रॉपर चाहिए आप इस तरीके से कुछ अटैच न क्या है तो मुझे जादा लंबी साड़ी का कोई यूज भी नहीं है इसलिए मैंने इतना सा फैब्रीक अटैच कराया है अगर आप जादा लंबी है तो आप थोड़ा सा जादा भी अटैच करा सकते हो तो बस एक यही इसमें ड्रोबैक मुझे लगा अधर वालिटी बहुत शुबने दार प्लाप है कर देख्वरिय Nepal का अगर दें प्ली आकित्व साडरि मैंने बहुत बहुत है पालोोग भी मालते है एक साड़ी यह कुछ दीं नहीं है तो पूलिए दारी को बैसा है बहुत बहुती है वालिए जान Tो इसमें लिए किता है वीम जाघी तो अगर हम फैब्रिक लगा लें तो मुझे यह साड़ी बहुत ज्यादा अच्छी लेगी इसलिए मैंने इसको रिटन नहीं करा था हाला कि छोटी थी और इसका प्राइस भी बहुत अच्छा था प्राइस के अकोडिंग यह साड़ी बहुत ही ज्यादा अगर आप लेना चाहते हैं इस साड़ी को तो प्लीज इसको जरूर परचेस कर लें और इसमें बहुत सारे कलर्स भी हैं तो आप कोई भी कलर इसके साड़ी के साथ प्लिक कते हैं यह साड़ी लेना पड़ी तो मुझे असलय के साड़ी क्यस्वाज आपको तौनप मचे कर रहा है था इसको write When your अगर आप इस तरह से mix and match करके कुछ बनवाना चाहते हैं तो आप इसे ले सकते हैं बिल्कुल भी फिर आपको छोटी नहीं पड़ेगी आप अपना वह ब्लाउच पीस अंदर अपनी साड़ी में टैच करा लीजिए और अलग से अपना ब्लाउच इस तरीके से डिजाइनर को सिल्वा लीजिए तो आपकी साड़ी बहुत ज्यादा प्रिटी लगेगी बहुत ज्यादा डिजाइनर एलिमेंटेड हो जाएगा एंड लास्ली जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वह है ब्लैक क्लर की वैलवेट बैंगल्स आइधिंक यह बहुत बेसिक है काफी मार्किट में अवेलेबल होती है तो मैंने उन कड़ों के साथ इस तरीके की बैंगल्स जो हैं वह मैच करी थी और यह वैलवेट की हैं आप देख सकते हो काफी सुन्दर लगता है यह वैलवेट जो होता है और यह कांच की है मैटल नहीं है कांच के ओपर यह वैलवेट है तो मैंने यह जो पूरी चीजे थी मैंने अपनी राखी जो मेकप मैंने अच्छल राखी डे मेकप अपना किया था क्रियेट उसमें मैंने वेयर करी थी अगर आपको इन में से कुछ भी लेना है तो आप लिंक पे परचेस कर सकते हैं बिलकुर बिग थम्स अप है सारी जी अगर आपको वीडियो आज की जड़ा भी अच्छी लेगी हो थोड़ी भी एलप फोलो तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बैल बटन को हिट करना बिलकुर भी मत भूलना और बताएगा जरूर इन में से आपका सबस्यादा फेवरेट जो को हम से